नमस्कार भाईयों सभीकों देखो आज की इस क्लास में हम आपके साथ डिसकस्त करने जा रहे हैं यह जो बिहार लोकसेवा आयोक का नोटिफिकेशन है इसके बारे में नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं जो विज्ञापन संक्या 26 वटे 2023 से लिखी हुई है इसमें अभ गार्डिंग यह नोटिफिकेशन दिया गया है इसमें आप देख रहे हैं कि सिक्सा विभाग है बिहार के अंतरगत विद्ध्याल्य अध्यापत के कुल एक लाख सत्तर हजार चारसो एक सट एक लाख सत्तर हजार चारसो एक सट यह आप समझ लीजिए इतनी वेकेंसी जो ह है हिस्ट्री में कभी नहीं आई होंगी चैस की और ना फ्यूचर में आने क्योंकि खासकर अगर कंप्यूटर की देखें तो साड़े आठ हजार के करीब वेकेंसी है जब पहली बार कुछ चीज लोंच होती है तो सभी जगे जवत होती है उसमें पूरे स्टेट में जवत ह कि तो बहुत वेकिंसी इस बार अगर उप चूक गये तो फिर बहुत मुस्किल कोंप्सर बढ़ता चला जाएगा बहुत मुस्किल होता चला जाएगा इस बार बहुत ही आसान है और आपके पास बहुत सुनहरा आवस्टर हैै एक लाग सकतर चारसो एक सट में से केवल एक लाश्ट वाली एक यह सीट चाहिए अप ठीक है तो बिहार गोर्णमेंट ने यह बहुत बड़ा इस्टैप लिया है एक लाग सकतर चारसो एक सट पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग या भारतिय नागरीक तथा बिहार राज् यह का इस्थाई निवासी भी होना चाहिए वही है तो कॉम्पिशन बाकी जगे से आपका हट गया बिहार वाले बच्चों के लिए तो पढ़ने वाले बच्चे हैं बहुत ही बहुत सुनेरा मोका है तो आयोग ने एक लाग सतर हजाद चारसो एक सट वेकेंसी निकाली है बिहार के स्टुडेंट्स के लिए ठीक है और यहां पर जो है इनकी ओनलाइन आवेदन कब से सुरू होंगे उसके बारे में अगर बताएं हम तो यहां पर आप देख सकते हैं ओनलाइन आवेदन प्राम करने की तितिये 15 जून 2023 15 जून को ठीक है 15 जून 2023 को आपका ओनलाइ एप्लिकेशन वेबसाइट पर इस्टार्ट हो जाएगा 15 जून को और जो लास्ट डेट होगी वह बारे जुलाई होगी बारे जुलाई लास्ट डेट होनी है 15 जून से स्टार्ट होने हैं ठीक है यह bpsc.bih.nic.in पर हैं बिहार वाले बच्चों का पढ़ने में कोई तोड नहीं है education equal to Bihar अगर हम रख दें तो कोई गलत बात नहीं होगी चाहे आप UPSC देख लो चाहे BPSC देख लो सब जगह बिहार के बच्चे टोप कर रहे हैं तो यहां इतनी वेकेंसी तुम इतने टैलेंटेड बच्चे हो सब करोगे क्यों करना तुमको अच्छे से मेहनत करो और यह जो बापके लिए ही है ठीक है आप अगली साल गोवर्मेंट टीचर बनने वाले हो जो यह वीडियो देख रह है बारही जुलाई लाज डेट है इसकी और अगस्त में 19 अगस्त से पर स्टार्ट हो जाएंगे एक ही डेट में होना तो मॉश्किल है इतनी सारी दो तो लेकिन most probably 19 अगस्त जो है पेपर इस्टार्ट हो जाएंगे ठीक है तो वो चलते रहेंगे दो हपते तीन हपते जितने भी चलेंगे तो आपके पास यह समझे लो जून जॉलाई अगस्त तीन महिने के करीब है ठीक है या आगर मालिया पहले पहले पढ़ गया असी दिन के गरीब है तो आपको असी दिन में बहुत अच्छे से तैयारी करनी है ठीक है कोर्स पूरा कंप्लीट करना टैक्सरीज की प्रक्टिस करनी है ठीक है आप यह मत देखना कि देखो यह बहुत सुनहरा अवसर है इस सुनहरे अवसर को अपने हाथ से लालच में मत जाने देना ठीक है यह ध्यान रखना है ठीक है कि अगली साल आपको टीचर बनके गौवर्मेंट स्कूल में खड़ा होना है यह अपने माइन में रखो चाहे कुछ भी करना हो उसके लिए ठीक है और आप सभी को all the best form fill करना इस वीडियो में यहीं बताना था बाकी कुछ प्रोचना है तो आप अगली वीडियो में देख सकते हैं कमेंट कर सकते हैं